हेलो एवरीवन, तो चलिए आज का क्लास स्टार्ट करते हैं और आज का क्लास आपका S.P BAKSHI बुक से idioms and phrases part number twenty second. अब जरा बात कर लेते हैं प्रोटेस्ट के बारे में। देखो भैया, प्रोटेस्ट तो करना है, ऑनलाइन प्रोटेस्ट चल रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं करना है कि पंद्रह पंद्रह घंटे तक आपको ऑनलाइन रहने हैं और ट्वीट और रीट्वीट करते फिरना है। बिल्कुल नहीं, आपको ट्वीट तो करने हैं, रीट्वीट भी करने हैं, लेकिन टाइम निकाल करके करो, एक घंटे बस। अब कई लोग क्या कर रहे हैं, पंद्रह घंटे तक ऑनलाइन प्रोटेस्ट करवा रहे हैं, बिल्कुल सही है। ये किसके लिए पता है, ये जो ऑनलाइन चल रहा है अभी प्रोटेस्ट पंद्रह पंद्रह घंटे तक लगातार, इनका मकसद है कि नए बच्चों को अट्रैक्ट करो और उनको बताओ कि देश में चल क्या रहा है और आप लोग साथ निभाओ। ये कहने का उनका मतलब होता है। ऐसा नहीं करना, वो जो टीचर पंद्रह घंटे तक करवा रहे हैं ना ऑनलाइन प्रोटेस्ट, उनका ये मकसद नहीं होता कि आप उनके पीछे पंद्रह घंटे बैठे रहो, पढ़ाई लिखाई छोड़ करके बैठे रहो, बिल्कुल नहीं। लड़ना भी है एसएससी के खिलाफ, रेलवे के खिलाफ लड़ना भी है और पढ़ना भी है और आगे बढ़ना भी है। और अभी मैं आपको एक क्लू बताता हूँ, अगर कल को एग्ज़ाम ले लिया जाए ना तो मैं गारंटी से कह सकता हूँ कि इस लॉकडाउन का इतने बच्चे फ़ायदा उठा चुके हैं कि वो टॉप कर जाएंगे। लॉकडाउन में इतनी सारी पढ़ाइयाँ करी हैं उन लोगों ने, तो आपको बिल्कुल पढ़ाई लिखाई छोड़ करके ये सब में नहीं बैठ जाना है। बिल्कुल ट्वीट तो करने हैं, प्रोटेस्ट में हिस्सा तो लेना ही है, क्योंकि क्रांति कब आती है? क्रांति तब आती है जब हर कोई उसमें कूद पड़ता है। तो आपको भी कूदना है इसमें, लेकिन बिल्कुल पंद्रह पंद्रह घंटे तक नहीं, आपको पढ़ाई भी करना है। तो चलिए आज का देख लेते हैं फर्स्ट इडियम क्या है। जो लोग नए हैं चैनल पर उन लोग थोड़ा सा समझ लें कि ये क्या है, पॉज करके वीडियो को पढ़ सकते हैं इसको। अब जरा देखिए आज का जो फर्स्ट है, फर्स्ट इडियम है किक वंस हील्स। क्या मतलब है? किक का मतलब क्या होता है? किसी को मारना, जैसे फुटबॉल को मारते हो लात से, उसको किक बोलते हैं। हील्स का मतलब होता है आपका एडी, एडी जो होता है उसको बोलते हैं हील्स। हील्स का मतलब तो एक आपका जो सैंडल होता है, बड़े बड़े हील्स वाले सैंडल, उसको भी कहते हैं। लेकिन यहाँ समझेंगे कि किक वंस हील्स का मतलब होता क्या है, तो इसका मतलब होता है to waste time in waiting, मतलब इंतजार में समय गंवाना। ये वाली बात नहीं है कि थोड़ा इंतजार का मज़ा लीजिए, नहीं, आप मज़ा नहीं लेते हो। जब आप वेटिंग में टाइम वेस्ट कर रहे होते हो तो वो कहलाता है किक वंस हील्स। या फिर आपकी मजबूरी होती है वेट करना और टाइम पास करना, तो उस वक्त हम कहेंगे कि you are kicking your heels, इस तरीके से कहेंगे। अब जरा समझेंगे कि ये आया कहाँ से होगा, इसके पीछे लॉजिक क्या है, तो जरा मैं बताता हूँ। मान लिया जाए आप काफ़ी फुर्सत में बैठे हुए हैं और कई लोगों को आपने नोटिस किया होगा, आपके साथ भी हुआ होगा, अगर आप किसी चीज़ के इंतज़ार में बैठे हैं, एकदम रिलैक्स होकर के बैठे हैं, तो क्या करते हैं, रिलैक्स होकर के नहीं, मतलब एक उत्सुकता की तरह कि बिल्कुल भाई मुझे यहाँ से भागना है, जल्दी भागना है, और वेट कर रहे हो, ज़बरदस्ती जो होता है ना वेट करने टाइप का, उस टाइप का आप वेट कर रहे हो और आपका ध्यान कहीं और होता है, तो आप अपने पाँव को क्या कर रहे होते हो, ठक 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 नीचे हिला करके अपने पाँव को, अपने हील्स को क्या करते हो, वहाँ पर नीचे ज़मीन में किक कर रहे होते हो, हल्का हल्का सही सही, लेकिन आप कर रहे होते हो। जैसे मैं आपको एक दिखाता हूँ क्लिप, एक छोटा सा क्लिप, तो आप समझ जाएंगे।
अच्छा, जो लोग इनको पहचानते होंगे ज़रा मुझे कमेंट में नाम बताना, मैं देखता हूँ कि आप लोगों का जनरल नॉलेज कितना है, कितना पेपर वगैरह पढ़ते हो, ज़रा इनका नाम बताना कमेंट में कौन कौन पहचानते हो। अब ज़रा देखो, अब ये क्या हो गया, इनकी बारी खत्म हो गई है, मैच खत्म होने को है, लेकिन ये क्या कर रहे हैं, इंतजार कर रहे हैं। किस चीज़ का इंतजार कर रहे हैं कि भाई जल्दी मैच खत्म करो, जल्दी मैच खत्म करो, मुझे घर जाना है। देखो इनके नज़र से ही पता चल रहा है कि ये इंतजार कर रहे हैं मजबूरी में, मतलब इनको घर जाने की बहुत जल्दी पड़ी है। अब ये कर क्या रहे हैं, इनका फीट को देखो, ये, ये नीचे क्या कर रहे हैं, थोड़ा थोड़ा सा क्या कर रहे हैं, शेक कर रहे हैं। शेक करने के बाद क्या कर रहे हैं, अपने एडी को, इनका जो मूवमेंट का जो देखोगे आप, ये क्या कर रहे हैं, अपने एडी को, अपने हील्स को क्या कर रहे हैं, किक कर रहे हैं। कहाँ पे किक कर रहे हैं, ज़मीन पे। मतलब इस तरीके का जो आता है ना आपके साथ, जो ये समस्या आती है कि आप अपने हील्स को किक कर रहे होते हो ज़मीन पर, तो ये साफ साफ शो कर रहा होता है कि बिल्कुल आप क्या कर रहे हो, टाइम वेस्ट कर रहे हो किसी चीज़ के इंतज़ार में। ये किस चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं, मैच खत्म होने के इंतज़ार कर रहे हैं कि मुझे घर जाना है, मेरी बारी तो ख़त्म हो चुकी है। ज़रा देखो इनके एक्सप्रेशन से ही पता चल रहा है। तो अभी अब समझ गए कि क्या होता है, किसी के साथ भी ऐसा घटता है। आप बहुत लोगों को नोटिस किए होंगे कि ऐसा होता है, जब आप किसी किसी का इंतज़ार कर रहे होते हो और टाइम वेस्ट सा लग रहा होता है आपको, तो आप अपने पैर को हिला रहे होते हो, एकदम मगन में होते हो और क्या कर रहे होते हो, ठक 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 करके अपने हील्स को क्या कर रहे होते हो, किक कर रहे होते हो ज़मीन में। तो ये इससे आप समझ पाएंगे कि किक वंस हील्स का मतलब होता है इंतज़ार में समय गंवाना। तो ये समझ गए किक वंस हील्स का मतलब कि इंतज़ार में समय गंवाना। अब जरा बात करते हैं इसका जो एग्जाम्पल दिया हुआ है उसके बारे में। यहाँ दिया है as the train was late we we had to kick our heels at the station. मतलब क्या है यहाँ पर, ये कह रहा है कि स्टेशन पर हम लोग क्या कर रहे थे कि ट्रेन जो है वो लेट थी और हम लोग क्या कर रहे थे, हम लोग को क्या करना पड़ा था, had to kick our heels, मतलब हम लोगों को क्या करना पड़ा था, वेट करना पड़ रहा था और अपना समय फालतू का गंवाना पड़ रहा था वहाँ पर। कहाँ पर, एट the station, मतलब स्टेशन पे। तो आप इसके बारे में समझ गए अच्छे तरीके से। अब जरा बात करते हैं सेकंड नंबर। सेकंड नंबर क्या कह रहा है, सेकंड नंबर कह रहा है कीप अब्रेस्ट ऑफ। ये कह रहा है कीप कीप अब्रेस्ट ऑफ, क्या मतलब है इसका, तो इसका मतलब होता है नॉट टू फॉल बिहाइंड। मतलब क्या है कि किसी से पीछे नहीं रहना, जमाने में क्या चल रहा है उससे अवगत होना, अप टू डेट रहना जो बोलते हैं ना, अप टू डेट रहना, वो होता है इसका मतलब कि किसी से पीछे नहीं रहना, जमाने के साथ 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 चलना। ये कहलाता है आपका कीप अब्रेस्ट ऑफ। तो अब इसका मतलब समझ गए कि क्या होता है। अब जरा समझेंगे कि ये आया कहाँ से, इसका मीनिंग होता कहाँ से, इसका सोर्स ओरिजिन है क्या। अब जरा देखते हैं यहाँ पर अब्रेस्ट का मतलब क्या होता है। अब्रेस्ट का मतलब होता है साथ साथ होना, जमाने के साथ साथ होना, क्या चल रहा है उसके प्रति सचेत रहना, ये कहलाता है अब्रेस्ट। तो जाहिर सी बात है कि इसका मीनिंग इसी में छुपा हुआ था कि किसी से पीछे नहीं रहना, जमाने के बिल्कुल साथ होना। तो आप समझ गए कि मतलब कोई भी अप कोई भी चीज़, नया चीज़ आया हुआ है मार्केट में, उसके बारे में आपको जानकारी होना, तो ये कहलाता है आपका कीप अब्रेस्ट ऑफ, मतलब किसी से पीछे नहीं रहना, नॉट टू फॉल बिहाइंड, मतलब कि साथ साथ होना, ज़माने के साथ साथ होना, क्या चल रहा है उसके प्रति सावधान होना, सचेत रहना, ये कहलाता है आपका। अब जरा देखते हैं इसका जो एग्जाम्पल दिया है, it is very important for for the young persons to keep abreast of political developments in the country. मतलब क्या है कि ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, किसके लिए? यंग लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। क्या करना? टू कीप अब्रेस्ट ऑफ मतलब ज़माने के साथ साथ चलना, किस चीज़ में? Political developments in the country, country में जो भी पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स हो रहा है उसके बारे में जानकारी होना, उससे पीछे नहीं हटना है, उनको पता होना चाहिए कि देश में किस चीज़ का डेवलपमेंट हो रहा है, पॉलिटिकल में क्या डेवलपमेंट हो रहे हैं, तो आपको भी पीछे नहीं हटने हैं, आपको भी अवगत होने चाहिए इन सारी चीज़ों से। तो कीप अब्रेस्ट ऑफ का मतलब है नॉट टू फॉल बिहाइंड, मतलब साथ साथ होना, बिल्कुल किसी से पीछे नहीं रहना, ज़माने में जो भी चल रहा है उससे अवगत होना कहलाता है कीप अब्रेस्ट ऑफ। समझ गए इसका मीनिंग? अच्छा, एक बात, एक जो फर्स्ट क्वेश्चन में है यहाँ पर ध्यान देना, यहाँ पर है एट द स्टेशन, ये फ्रेज है। आप कहोगे कि स्टेशन के पहले द कैसे आ गया, तो ये फ्रेज है, इस चीज़ को याद रखना। जैसे गो टू द स्टेशन, यहाँ पर भी द लगता है। अगर स्टेशन की बात जब भी आ जाए तो याद रखना, ग्रामर में ये सब चीज़ें मैं पढ़ाऊंगा, तो जब भी स्टेशन आए तो इसके पहले द का यूज होता है, इस चीज़ को याद रख लेना। और दूसरी बात क्या है, जैसे आप सिनेमा जाते हो तो भी उसके पहले द लगा लगाया जाता है। गो टू द सिनेमा एक फ्रेज है ये, गो टू द सिनेमा मतलब सिनेमा जाने के ही सेंस में एक फ्रेज है। सिर्फ स्टेशन ऐसा है जिसका यूज जो होता है वो एंटरटेनमेंट के लिए नहीं होता और उसके पहले द का यूज होता है, ध्यान देना। स्टेशन एक ऐसा वर्ड है जिसके जो एंटरटेन नहीं कर, मतलब एंटरटेनमेंट के लिए नहीं जाना जाता ये प्लेस, लेकिन इसके पहले द आता है। लेकिन जितने भी एंटरटेनमेंट वाले जगह होते हैं, जैसे सिनेमा हो गया, ओपेरा हो गया, चाहे आप थिएटर जा रहे हो, तो उसके पहले ऐसे एंटरटेनमेंट वाले जो वर्ड होते हैं उसके पहले द लगाया जाता है, जो गो के सेंस में दिया जाता है। Go to the cinema, go to the theatre, go to the station. तो इन चीज़ों को याद रखना, द का यूज मैं बता दिया हूँ, थोड़ा सा आ गया था तो। अब जरा बात कर लेते हैं यहाँ पर थर्ड नंबर। थर्ड नंबर है लॉस्ट इन द क्लाउड्स. क्या मतलब है लॉस्ट इन द क्लाउड्स का मतलब होता है कंफ्यूज्ड होना। क्या होना? कंफ्यूज्ड होना। अब जरा देखेंगे कि आया कहाँ से होगा। अब इसको जरा ध्यान से समझो, ये क्या है? ये कुछ पक्षी हैं, देख रहे हो, कुछ पक्षी हैं, बेचारे क्या किए, आसमान में बहुत दूर तक निकल गए। आसमान में उड़ते उड़ते बहुत ऊपर चले जाते हैं और बाद में वो पाते हैं कि उनके नीचे से बादल गुजरने लगा अचानक, और बादल से भी वो ऊपर चले जाते हैं और बादलों से घिर जाते हैं। अब उसे समझ नहीं आ रहा कि जाए तो जाए कहाँ। मतलब ऐसी जब हालत होती है किसी के साथ तो समझ जाओ कि वो किस सिचुएशन में होते हैं, बिल्कुल कंफ्यूज्ड अवस्था में होते हैं, लॉस्ट इन द क्लाउड्स होते हैं, मतलब कंफ्यूज्ड होते हैं। तो इस पिक्चर से आप, आप याद रख पाओगे कि लॉस्ट इन द क्लाउड्स का मतलब होता है कंफ्यूज्ड होना। अब जरा देखिए यहाँ पर है एग्जाम्पल इसका, my psychology teacher is often lost in the clouds, मतलब मेरी जो साइकोलॉजी की टीचर है वो काफ़ी क्या होती है, कंफ्यूज्ड होती है। कब? एज, क्लाउड्स एज, जैसे कि she sometimes is unable to explain the questions clearly. कब वो कंफ्यूज होती है? जब वो क्वेश्चंस को क्लियरली नहीं समझा पाती, एक्सप्लेन नहीं कर पाती, तो समटाइम वो क्या होती है, इस स्थिति में वो बिल्कुल कंफ्यूज होती हैं। She is often lost in the clouds, मतलब क्या हुआ इसका कि वो कंफ्यूज होती हैं। तो ये भी आप समझ गए कि आया कहाँ से है, तो lost in the clouds, clouds में ये लॉस्ट कर जाते हैं पक्षी। तो और बाद में ये अगर देख रहे हो, देख रहे हो ये मतलब जो बादल हैं, क्लाउड्स जो हैं वो कहाँ हैं, नीचे हैं, और पक्षी ऊपर पहुंच गए हैं उड़ते उड़ते, तो कंफ्यूज होंगे ही, पता नहीं चल रहा उनको कि कहाँ जाएं। अब ये बादल छटेंगे यहाँ से तब वो भला नीचे आएंगे, तो समझ गए कि lost, lost in the clouds का मतलब क्या होता है, तो कंफ्यूज होना। अब जरा देखते हैं फोर्थ नंबर। अच्छा जी, अ, एक बात और, अ, मुझे अभी ध्यान आया, फर्स्ट नंबर, फर्स्ट नंबर क्या था आपका, किक वंस हील्स, राइट, ये था आपका किक वंस हील्स। इसका मतलब तो जान गए, इंतजार में समय गंवाना। लेकिन आपके लिए एक होमवर्क है इसी से रिलेटेड, क्या है, आपको कमेंट में बताना है किक द बकेट का मतलब, क्योंकि मैं रिसेंटली पढ़ाया हूँ और बहुत अच्छे तरीके से इसको एक्सप्लेन किया हूँ। किक द बकेट का क्या मतलब होता है आप मुझे कमेंट में बताओगे। आपके लिए होमवर्क है, वीडियो देखते देखते ही आप कमेंट कर सकते हो और कमेंट में लिख देना ताकि आप वीडियो को दोबारा अगर विजिट करते हो तो आपके कमेंट आपको ऊपर में ही दिखे, आपको पता चल जाए कि किक द बकेट का मतलब आपने क्या लिखा हुआ था। तो इसका मीनिंग आपको बताना है, ये मैं बता चुका हूँ। अब जरा बात करते हैं फोर्थ नंबर। फोर्थ नंबर क्या है, ये है आपका लूज ग्राउंड। लूज ग्राउंड का क्या मतलब होता है, तो इसका मतलब होता है फेल टू कीप पोजीशन। मतलब क्या है इसका, तो इसका मतलब होता है प्रभावहीन होना, किसी का अस्तित्व मिट मिटने को होना। फेल टू कीप पोजीशन मतलब कोई चीज़ अपना पोजीशन बना के रखा है बहुत दिनों तक और उसका जो अस्तित्व है वो मतलब मिटने के कगार पे, प्रभावहीन हो रहा है उसका अस्तित्व, तो कहेंगे लूज ग्राउंड। तो लूज ग्राउंड का मतलब क्या बताया, किसी का अस्तित्व मिटना या फिर प्रभावहीन होना। जैसे यहाँ पर एग्जाम्पल क्या दिया है, यहाँ पर दिया है the belief in prophecies and horoscope is losing ground these days. मतलब कह रहा है कि जो बिलीफ होता था पहले प्रोफेसिस के ऊपर, मतलब भविष्यवाणी के ऊपर, और होरोस्कोप, होरोस्कोप का क्या मतलब होता है, जो आप लोग राशिफल वगैरह देखते हो न्यूज़पेपर में कि मेरे किस्मत में क्या है, आज के दिन कैसे गुजरने वाले हैं, तो ये जो चीज़ें हुआ करती थी प्रोफेसिस, भविष्यवाणी और होरोस्कोप, ये आजकल क्या कर रही हैं, लूजिंग ग्राउंड कर रही हैं, मतलब प्रभावहीन हो रही हैं। इन इन चीज़ों का अस्तित्व जो है वो धीरे धीरे मिट रहा है, बिलीफ जो है इनके ऊपर का वो लोगों के बीच क्या हो रहा है, कम हो रहा है, प्रभावहीन हो रहा है, घट रहा है। तो लूज ग्राउंड का मतलब होता है फेल टू कीप पोजीशन, मतलब प्रभावहीन होना, किसी का अस्तित्व मिटना। अब जरा बात करते हैं ये आया कैसे होगा, जरा ध्यान से समझना। यहाँ पर है ग्राउंड, ग्राउंड का मतलब ज़मीन होता है जानते हैं, लेकिन ग्राउंड का मतलब स्थिर भी होता है।
ग्राउंड का मतलब स्थिर होता है, या फिर इसका मतलब आधार होता है, किसी चीज़ का आधार मतलब जो बोलते हैं बेस। मान लिया जाए आप ज़मीन पे खड़े हो, ज़मीन ही पीछे से खींच लिया जाए तो आप गिरोगे ही गिरोगे। मान लिया जाए आप चेयर पे खड़े हो, चेयर ही खींच लिया जाए, आपके बेस को ही खींच लिया जाए तो आप गिरोगे। मतलब क्या है, आपकी स्थिरता जो है वो कायम नहीं रहेगी। आप क्या करोगे, लूज ग्राउंड करोगे। तो ग्राउंड का मतलब स्थिर भी होता है, आधार भी होता है। और जब आप अपना स्थिरता को लूज कर रहे होते हो, खो रहे होते हो, तो क्या होता है, आप अपनी स्थिरता को खो रहे होते हो। तो क्या सेंस दे रहा है, बिल्कुल यही सेंस दे रहा है कि आप प्रभावहीन हो रहे हो, आपका अस्तित्व जो है उस पोजीशन से हट रहा है। तो फेल टू कीप पोजीशन, इसका मतलब आप समझ गए कि क्या होता है, कैसे होता है। अब जरा बात करते हैं इसी से रिलेटेड एक और भी मैं बात बताता हूँ, होमवर्क है आपके लिए, कमेंट में आपको बताना है, क्योंकि ये चीज़ों मैं बता दिया हूँ। और साथ साथ में ऐसे बताने का मतलब मेरा मकसद क्या होता है, ताकि आप कंफ्यूज ना करो चीज़ों को। एग्जाम में मान लिया जाए आप पहले से पढ़ रखे हो गेन ग्राउंड, पढ़े हो, पढ़े हो कि नहीं पढ़े हो, आप बताओ मुझे। गेन ग्राउंड में काफ़ी अच्छे से डिस्कस किया था, आज आ गया लूज ग्राउंड, मतलब ग्राउंड से रिलेटेड था, किक से रिलेटेड अभी दो चीज़ों को मैं बताया। उसी तरीके से लूज ग्राउंड का मतलब अभी बताया, पहले बता चुका हूँ गेन ग्राउंड, तो आपको बताना है कमेंट में, ताकि मुझे पता चले कि आप पहले से पढ़ रहे हो और फिर भूल रहे हो और फिर सारी चीज़ों को खो चुके हो। मतलब एक कान से सुना दूसरे कान से निकाल दिया, ऐसा तो नहीं हो रहा है। अगर हो रहा है तो आप मुझे बताना कमेंट में, और अगर नहीं हो रहा है तो आप ये भी मुझे बताओ कि गेन ग्राउंड का मीनिंग होता है क्या, ये आप मुझे कमेंट में बताओगे। समझा दिया इसका मीनिंग आया कैसे होगा। अब ज़रा बात कर लेते हैं इसके, इसका एग्जाम्पल भी बता दिया ना, तो दो आपके लिए होमवर्क हो गए, कमेंट में आपको बताने हैं। अब जरा बात कर लेते हैं, ये देखो यहाँ क्या है, लाफ इन वंस स्लीव्स, इसका मतलब क्या होता है, टू लाफ सीक्रेटली। सीक्रेटली का क्या मतलब होता है, सीक्रेटली का मतलब होता है क्या, तो आप क्या कर रहे हो, चुपके से जो हंसते हैं ना लोग, उसको बोलते हैं लाफ इन वंस स्लीव्स, मतलब चुपके चुपके से हंसना, एकदम छुप छुप के हंसना, ये कहलाता है आपका लाफ इन वंस स्लीव्स। अब ये आया कहाँ से होगा, जरा ध्यान से देना, देखना ये क्या है, पिक्चर देखो आप, ये देख रहे हो, ये हंस रही हैं। मान लिया जाए कोई टीचर के ऊपर इनको हंसी आ रही है, तो ये अपने चेहरे को छुपा करके, टीचर यहाँ पर कहीं पर खड़ा है, ठीक है, ये आपका ये बिल्कुल नाराज़ मन लेकर के खड़ा है, इनको हंसी आ रही है। अब ये टीचर इधर से खड़े हैं, ये इनसे बचने के लिए, टीचर से बचने के लिए ये क्या कर रही हैं, अपने हाथ से क्या कर रही हैं, छुपा रही हैं अपने चेहरे को। और ये वाला पोर्शन जो होता है, यहाँ से यहाँ तक का जो पोर्शन होता है, आपके बाँह से लेकर के यहाँ तक, ये स्लीव्स कहलाता है, जो कपड़े का पोर्शन होता है वो स्लीव कहलाता है। तो स्लीव्स में क्या कर रही हैं, ये छुपा रही हैं अपने चेहरे को और हंस रही हैं, मतलब चुपके से ये हंस रही हैं। अब ज़रा देख लो, इस तरीके से भी लोग हंसते हैं, मतलब इस पोर्शन से अपने चेहरे को छुपाते हुए हंसना। अब ज़रा देख लो, ऐसे इस तरीके से भी हंसना, ये बोलते हैं ना सीक्रेटली हंसना। देखो इस बच्ची को कैसे मुंह पर हाथ रख कर हंस रही है, मतलब अपने आप अपने चेहरे को क्या कर रही है, छुपा रही है और बिल्कुल मंद मंद मुस्कुरा रही है, किसी के ऊपर हंस रही है। तो ये चीज़ें जो है वो क्या कहलाती है, लाफ इन वंस स्लीव्स, मतलब स्लीव्स के से छुपाते हुए अपने चेहरे को हंसना, तो ये कहलाता है टू लाफ सीक्रेटली, मतलब चुपके से किसी के ऊपर हंसना कहलाता है लाफ इन वंस स्लीव्स। समझ गए इसका मीनिंग क्या होता है। अब जरा यहाँ पर एग्जांपल देखते हैं। ये आपका the students laughed in their sleeves, मतलब स्टूडेंट चुपके चुपके से हंस रहे थे at at the teachers ignorance of the subject, मतलब जब सब्जेक्ट का पर जो टीचर का इग्नोरेंस है, मतलब उसकी अज्ञानता है, उसके ऊपर क्या करें बच्चे चुपके चुपके से हंस रहे हैं। मतलब बताना कुछ और था, बता कुछ और देते हैं। जैसे अन अकेडमी की बातें मैं कर लेता हूँ। अन अकेडमी में इतने अचरे कचरे लोग भरे पड़े हैं, आपको बिलीव नहीं होगा। अन अकेडमी में, अन अकेडमी को आज से नहीं जानता, तब से जानता हूँ जब रोमन सैनी ने अपना एग्ज़ाम क्रैक किया हुआ था और अपने एनवायरनमेंट के वीडियो डाला हुआ था यूट्यूब पे। आज तक तो उनका कोई कोर्स कंप्लीट नहीं हुआ। और अन अकेडमी की सच्चाई बता दूँ, एक एक कोर्स के दाम सिर्फ फंडामेंटल राइट्स को बताने के लिए लोग वहाँ पर दाम रखे हैं सोलह सौ निन्यानवे रुपया उन लोगों के लिए जो आईओएस का फ़ोन चलाते हैं, मतलब आईफोन चलाते हैं, और एंड्रॉयड का जो फ़ोन चलाते हैं उनके लिए नौ सौ निन्यानवे रुपया सिर्फ फंडामेंटल राइट को पढ़ने के लिए। ऐसी ये इतनी मतलब वाहियात चीज़ें हैं वहाँ पर अनअकैडमी पर, मैं बहुत ज़्यादा नोटिस किया और बहुत ही गलत तरीके से उन लोग पैसा कमा रहे हैं और सरकार का समर्थन भी है, उन लोगों का फंडिंग भी करते हैं सरकार, और बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है, बहुत लोगों का शेयरिंग भी है, बड़े बड़े नेता लोग का। अभी आप, आप नोटिस करते होंगे वे लोग आवाज़ भी नहीं उठा रहे हैं सरकार के खिलाफ, जो अभी प्रोटेस्ट चल रहा है ऑनलाइन उसके खिलाफ। तो अनअकैडमी में ऐसे ऐसे लोग पढ़ा चुके हैं ना जिसको अच्छे से बोलना नहीं आता ढंग से। बोलने का सेंस है कि बताना कुछ और होता है, बता कुछ और रहे होते हैं, मतलब बिल्कुल ही सब्जेक्ट पर क्या है उनकी अज्ञानता है, फिर भी वो पढ़ाए जा रहे हैं और उनके फॉलोअर तो पूछे ही नहीं। खैर जो नए नए होते हैं, पहली बार कोई पढ़ रहे होते हैं उस सब्जेक्ट को, तो लोग फॉलो कर लेते हैं, क्योंकि कोई टीचर ना मिलने से अच्छा है, कोई तो अच्छा है, कुछ तो बता रहा है। तो आपको बिल्कुल उन लोगों को नहीं फॉलो करना है जिनको खुद ना आता हो, वैसे लोगों को फॉलो करो जिनका मतलब जो ज्ञान है उस सब्जेक्ट के ऊपर, ज्ञान जो है बिल्कुल ही प्रोफाउंड है, बिल्कुल ही एकदम गहरा नॉलेज है, उन लोगों से पढ़ो। आपको चलते चलते सेंटेंस को बताते बताते वैसे टीचर इतने अच्छे ढंग से बता देंगे, मतलब दो चार कॉन्सेप्ट तो चलते चलते बता देंगे, ताकि आपके दिमाग में बैठ सा जाएगा कि हाँ सर इस चीज़ को पढ़ा रहे थे, एक्स्ट्रा नॉलेज इस चीज़ का दे गए। तो वैसे टीचर से आपको बिल्कुल पढ़ना है, बिल्कुल अज्ञान अज्ञानता वाले टीचर से नहीं पढ़ना है, तो ध्यान रखना इस बात का। और दूसरी बात यहाँ पर क्या है ज़रा देखो, सिक्स नंबर। और हाँ एक मैं बात बता देता हूँ और रिमाइंड करवा देता हूँ कि इस वीडियो को लाइक जरूर करना। मैं लाइक करने नहीं बोलता था, कई सारे स्टूडेंट्स मुझे बताते हैं व्हाट्सएप पे मैसेज करके, telegram पर कि सर आप ना मुझे रिमाइंड करा दिया करो कि वीडियोस को लाइक करने हैं। वीडियो के लास्ट में करा दिया करो, लेकिन करा दिया करो क्योंकि हम लोग भूल जाते हैं। तो मैं आपसे ये आपको रिमाइंड करवा रहा हूँ कि प्लीज़ आप लोग लाइक करना इस वीडियो को। अब ज़रा देखिए यहाँ पर सिक्स नंबर क्या है। सिक्स नंबर है लीव नो स्टोन अनटर्नड। क्या मतलब है? ये काफ़ी फेमस है, काफ़ी ज़्यादा यूज होता है। इसका मतलब होता है क्या है? इसका मतलब है to make all possible efforts, मतलब है कोई कसर ना छोड़ना। मतलब किसी चीज़ को पाना हो, कोई लक्ष्य को पाना हो तो बिल्कुल कोई कसर ना छोड़ना। To make all possible efforts, leave no stone unturned, यही कहलाता है कोई कसर ना छोड़ना। एडी चोटी का जोर लगाना, जो बोलते हैं ना हिंदी में बोलते हैं, एक मुहावरा है एडी चोटी का जोर लगाना। इसका मतलब होता है कि बिल्कुल कोई कसर ना छोड़ना, हर तरीके को अपना करके उस चीज़ को पा लेना। जैसे बोलते हैं, इसका एक और भी मुहावरा है आपका हिंदी में, खून पसीना एक कर देना। मतलब एडी चोटी का जोर लगाना और खून पसीना एक कर देना एक तरह से मुहावरा है जिसका मीनिंग होता है कोई कसर ना छोड़ना। तो आप इसका मीनिंग समझ गए। अब इसको समझेंगे कि आया कहाँ से। तो एक बात मैं बता दूँ, एक, एक, एक जो ग्रीक, ग्रीक स्टोरी से आया है, मतलब रियल स्टोरी से आया है। उसमें क्या होता है, उस स्टोरी में ऐसा है कि एक जनरल होता है, जनरल मतलब जो बहुत बड़े पोस्ट पे होते हैं आर्मी में, तो एक बहुत बड़े ट्रेजरी होता है उनके पास। ट्रेजरी का मतलब खजाना, बिल्कुल सोने चांदी हीरे जवाहरात से भरे पड़े एक खजाना होता है। उसको क्या करते हैं कि बरीड कर देते हैं कहीं ज़मीन में, बरीड कर देते हैं मतलब दफना देते हैं, कहीं पर छुपा देते हैं। और मतलब लड़ाई करने से पहले, और लड़ाई में जाते हैं तो ये क्या होता है, वो जो जनरल होते हैं वो मारे जाते हैं। मारने के बाद सबको तो पता होता है इनके पास बहुत ज़्यादा खजाना होता है, भाई ये छुपा के कहाँ रखें। तो सारे लोग ढूंढने लग जाते हैं उस खजाने को। सारे लोग जब ढूंढने लग जाते हैं, कहीं नहीं मिलता है, तो उन लोग एक सेंट के पास जाते हैं। सेंट का मतलब क्या होता है, साधु के पास जाते हैं, एक बाबा के पास जाते हैं और पूछते हैं कि बाबा आप मुझे बताओ कि वो खजाना छुपा कर रखे कहाँ हैं। तो वो क्या बताते हैं कि वो जो जनरल था वो किसी पत्थ, मुझे जहाँ तक दिख रहा है, मतलब अंतर्दृष्टि से जो दिख रही है, जब मैं आंख बंद कर रहा हूँ तो मुझे लग रहा है कि कहीं पत्थरों के ढेर से कहीं पर उसे छुपाया गया है, ऐसा उनको लगता है। तो कोई पत्थर के नीचे वो दबा पड़ा है तो आप लोग ढूंढो। तो वो वे लोग सारे लोग क्या करते हैं, उनको तो पता नहीं होता कौन सी जगह में छुपाए हैं, लेकिन जितने सारे पत्थर उनको मिलते हैं सबको वो क्या कर रहे होते हैं, बिल्कुल उल्टाते चलते हैं, टर्न कर रहे होते हैं, बिल्कुल टर्न कर रहे होते हैं, मतलब हर एक स्टोन को वो उलट करके देखते हैं कि कहीं यहाँ यहाँ तो नहीं है। तो इस तरीके से वे लोग सारे स्टोन को उलट करके देखते हैं, जितने भी उस इलाके में स्टोन होते हैं उसको ढूंढने के लिए हर स्टोन को क्या करते हो, होते हैं, वे उलट करके देख रहे होते हैं। मतलब क्या है, they don't leave stone unturned, ऐसे इसको बोल सकते हैं। मतलब वो एक भी नहीं करते, एक भी स्टोन को अनटर्न नहीं छोड़ छोड़ते, मतलब हर एक स्टोन को वो टर्न करते हैं, उलट पलट करके देखते हैं। तो ये यहाँ से आया है इस स्टोरी से और इसके ओरिजिन के बारे में समझ गए। तो इसका मतलब ही होता है लीव नो स्टोन अटर्न, अनटर्नड का मतलब कोई कसर ना छोड़ना, एड़ी चोटी का जोर लगाना, खून पसीना एक कर देना कहलाता है leave no stone unturned to make all possible efforts. अब जरा देख लेते हैं इसका एग्जाम्पल। ये कह रहा है the minister assured the poor, मतलब गरीबों को मिनिस्टर ने क्या किया, अश्योर किया, आश्वस्त किया, आश्वासन दिया, that he shall leave not, he shall leave not, no है यहाँ पर, नो होना चाहिए, he shall leave no stone unturned to uplift their condition, मतलब उन लोगों के कंडीशन को बेहतर बनाने के लिए वो कोई कसर बाकी नहीं रखेंगे, बिल्कुल एड़ी चोटी का जोर लगाएंगे। ये कौन आश्वस्त कर रहे हैं, हमारे मिनिस्टर साहब ने, किसके लिए, द पुअर के लिए, गरीब लोगों के लिए। अब कहोगे कि पुअर के पहले द लगाने का क्या मतलब है, पुअर जब कहते हैं ना तो देखो पुअर कहते हैं मतलब किसी एक व्यक्ति को आप इंडिकेट कर रहे होते हैं, लेकिन द पुअर का मतलब होता है गरीब लोग। ये भी समझना आप कि इसका मीनिंग क्या होता है। जैसे रिच का मतलब एक अमीर लोग, लेकिन द रिच कहेंगे तो सारे गरीब लोग उसके अंदर आ जाते हैं। तो इसका मीनिंग समझ गए। अब देखिए सेवन नंबर क्या कह रहा है आपका। सेवन नंबर आपका लीप इन द डार्क, क्या मतलब है इसका, लीप इन द डार्क का क्या मतलब है। लीप का मतलब होता है छलांग लगाना, उछल कूद करना, और डार्क में उछल कूद करना, इसका मतलब क्या है, तो इसका मतलब होता है To take a risk deliberately मतलब जानबूझ करके रिस्क लेना, जोखिम उठाना, ये कहलाता है लीप इन द डार्क, मतलब अंधेरे में छलांग छलांग लगाना। अब आप अंधेरे में छलांग लगाए फिरोगे तो क्या होगे, कहीं कभी पैर टूटेंगे, कभी हाथ टूटेंगे, तो एक तरह से आप रिस्क ले रहे होते हो, फालतू का एक छलांग लगा रहे होते हो अंधेरे में। तो तो इसका मतलब साफ है, इसी से इसका मीनिंग रिफ्लेक्ट भी हो रहा है कि लीप इन द डार्क का मतलब होता है कि आप रिस्क ले रहे हो, क्या करके, जानबूझ करके ले रहे हो और रिस्क ले रहे हो, जोखिम उठा रहे हो, तो मीनिंग साफ है इसका। अब यहाँ पर इसका एग्जाम्पल है, you must not leap in the dark by entering the business without experience, मतलब बिना कोई अनुभव का अगर आप बिजनेस में एंटर करते हो तो you must not leap in the dark, मतलब बिना एक्सपीरियंस का बिजनेस में आपको क्या नहीं करना चाहिए, आपको बिल्कुल ही रिस्क नहीं लेने चाहिए, जोखिम नहीं उठाने चाहिए। जब आपका कुछ एक्सपीरियंस है उस क्षेत्र में तभी जोखिम उठाइए, ये कहने का मतलब है। तो लीप इन द डार्क का मतलब हो गया to take risk deliberately. Eight number है लुक शार्प। लुक शार्प का मतलब होता है टू मेक हेस्ट। हेस्ट का मतलब होता है जल्दबाजी में करना। तो लुक शार्प का मतलब जो होता है हिंदी में, तो इसका मतलब होता है जल्दी करो, वक्त खराब ना करो। बोलते हैं ना किसी को वक्त खराब ना करो, जल्दी करो भाई, कोई आ रहा है। तो लुक शार्प का मतलब ही होता है जल्दी करो, वक्त ना खराब करो, टू मेक हेस्ट मतलब जल्दी करो। यहाँ पर एग्जाम्पल है look sharp the bus is moving, कि जल्दी करो बस जा रही है। बात समझ रहे हो कि बस जाने वाली है, जल्दी करो, मतलब बस छूटने वाली है, इसका मतलब समझ सकते हो। तो इसका मीनिंग समझ गया, लेकिन ये आया कहाँ से होगा जरा ध्यान से समझना। शार्प है यहाँ पर एक वर्ड, यहाँ पर क्या है शार्प। शार्प का मतलब होता क्या है, शार्प का मतलब तेज भी होता है, लेकिन यहाँ पर है होशियार और सक्रिय, मतलब एक्टिव रहो, ऐसे बोल सकते हैं। लुक शार्प का मतलब एक्टिव रहो। शार्प का मतलब ही होता है क्या, होशियार रहना, ध्यान से, इसका दूसरा मीनिंग होता है ध्यान से करना, कोई भी चीज़ को ध्यान से करना। तो यहाँ पर कह सकते हो कि लुक शार्प का मतलब है कि ध्यान से करना, लुक शार्प का मतलब ध्यान से देखो, ऐसा भी कह सकते हैं। तो टू मेक हेस्ट का मतलब क्या हुआ, जल्दी करो, वक्त खराब ना करो। इसका मीनिंग समझ गया, मतलब इसका मीनिंग इसी में रिफ्लेक्ट हो रहा था आपका, अगर आप शार्प का ये सब मीनिंग जानते तो। अब बातें करते हैं नाइन्थ नंबर का। नाइन्थ नंबर क्या है ये जरा देख लो। यहाँ पर है, ये भी एक स्टोरी से आया हुआ है, let the cat out of the bag. इसका मतलब है let the cat out of the bag का मतलब टू डिस्क्लोज। टू डिस्क्लोज का क्या मतलब होता है, जाहिर कर देना, जग जाहिर कर देना, उजागर कर देना, किसी सीक्रेट का पता चलना, किसी सीक्रेट का सबके सामने बता देना, ये कहलाता है टू डिस्क्लोज, मतलब let the cat out of the bag. इसका मतलब होता है किसी सीक्रेट को बता देना। अब जरा बात करते हैं ये आया कहाँ से होगा। तो बहुत पुराने ज़माने की बात है, जब लोग क्या करते थे, फॉरेन की बात है, फॉरेन की स्टोरी, ये सारी आ, सारे जो कहावतें हैं ये सारे आए हैं फॉरेन की स्टोरी से, ग्रीक से आए हैं, लैटिन से आए हैं, लैटिन अमेरिका से आया है, कोई ब्रिटिश से आया है, तो कहीं फ्रेंच से आया है, इस तरीके से। तो पुराने ज़माने में क्या हुआ करता था कि लोग ऐसे बैग में बंद करके पिग बेचा करते थे। पिग मतलब पिगलेट समझ लो, मतलब छोटे छोटे जो सुअर के बच्चे होते हैं, उसको बेचा जाता था। आप लोगों को नहीं पता होगा, पिग पिग जैसे इंडिया में हम लोग देखते हैं तो काफ़ी घृणा करते हैं पिग से, है ना। क्यों? क्योंकि यहाँ जो पिग को पाला जाता है ये दूसरे मकसद से पाला जाता है, लेकिन फॉरेन में लोग इसको पेट की तरह पालते हैं, मतलब घर में शोभा बढ़ाने के लिए उसको शुभ संकेत भी मानते हैं कई कंट्री में, आप सर्च करके देख सकते हो। मतलब उसको पाला जाता है, बहुत सुंदर, उसको सोचते हैं लोग कि काफ़ी सुंदर है, एकदम वाइट वाइट कलर के जो पिग होते हैं वैसे। तो कई पिग्स ऐसे होते हैं आ, हुआ करते थे कि उसको बेचा जा, जाया करता था। कैसे, किस चीज़ में करके, ऐसे बैग में पैक करके। और उन्हें क्या बताया जाता था, खरीदने वाले को बताया जाता था कि आप इसको बिल्कुल नहीं खोल सकते, क्योंकि इसको अगर खोलोगे और उसका नज़र अगर ऑनर के ऊपर पड़ा तो वो बैग से यूँ ही छलांग मार के भाग जाएंगे, ऐसा समझाया जाता था। इसलिए इसको तब आप खोलना जब आप घर पहुंच जाओ और इनको एक पिंजरे में बंद कर दो या फिर घर के अंदर बंद कर दो, उसके बाद ही खोलना, वरना इधर खोलना बहुत ही रिस्की है। तो जैसे वे लोग क्या करते थे, घर पहुंचते थे और इस तरीके से बैग खोलते थे तो पता चलता था अरे मुझे ठगा गया है, मतलब इसमें बिल्ली भर कर भर करके मुझे पिग को बेच दिया गया है। ये इसका ओरिजिन है, रियल ओरिजिन है, ऐसा नहीं ये ट्रिक नहीं बता रहा हूँ, ये ओरिजिन बता रहा हूँ कि ये आया ही इस तरीके से है। तो इस तरीके से ठगना, और लोग बाद में डिस्क्लोज करते थे, सीक्रेट का पता लगा लेते थे कि नहीं ये पिग नहीं बचा गया, यहाँ पर क्या निकलता है, बिल्ली निकल जाती है एक। तो इस तरीके की स्टोरी है इसके पीछे की। तो let the cat out of the bag का मतलब क्या होता है, टू डिस्क्लोज, कहाँ से आया है समझ गए आप, और इसका मतलब होता है जाहिर करना, उजागर कर देना, और आप फिर बोल सकते हो किसी सीक्रेट का पता चल जाना, ये कहलाता है let the cat out of the bag. समझ गए इसका मीनिंग। अब जरा देखते हैं इसके एग्जाम्पल के बारे में। यहाँ पर है Sunita has at last let the cat out of the bag by confessing that she had stolen her brother's money. मतलब सुनीता ने लास्ट में क्या कर लिया, आखिरकार कबूल कर लिया, कन्फेस करते हुए ये बता दिया कि उसने अपने ब्रदर के मनी को चुराया हुआ था। और let the cat out of the bag का मतलब उसने उजागर कर दिया, मतलब सबको सीक्रेट बता दिया कि जी हाँ मैंने ही क्या किया था, अपने भाई के पैसे को चुराया हुआ था। तो इसका मतलब समझ गए। कन्फेसिंग का मतलब आप लोग भी अपने लव कन्फेस करते हो, क्रश होता है किसी के ऊपर, वो भी कन्फेसिंग कहलाता है, मतलब कबूल करते हो, मान लेते हो उस चीज़ का, जी हाँ मुझे उस उसके ऊपर क्या था, क्रश था। तो चलो ये सब बात की बातें। कन्फेस का मतलब होता है कबूल कर लेना और फिर मान लेना। समझ गए इसका मीनिंग कहाँ से आया है, कैसे आया है, क्या होता है। अब जरा बातें करते हैं टेंथ नंबर का। टेंथ नंबर है जो ये ये इसका क्या मीनिंग है, ये है आपका लिव इन फुल्स पैराडाइज। क्या मतलब है लिव इन या फुल्स पैराडाइज का मतलब, पैराडाइज का मतलब होता है स्वर्ग जैसा स्थान, जहाँ ऐसो एकदम ऐसो आराम हो, दिन भर रसगुल्ले खाने को मिले, तो ऐसी जगहों को बोला जाता है पैराडाइज। ये मजाक की बात है। तो पैराडाइज का मतलब स्वर्ग होता ही है। इसका मतलब होता है मूर्खों के पैराडाइज में रहना, स्वर्ग में रहना, मतलब फॉल्स होप होना। इसका हिंदी में मीनिंग मैं बताता हूँ कि क्या होता है।
तो इसका हिंदी में मीनिंग है हवाई किले बनाना। सुने होगे, हवाई किले बनाना मतलब एकदम आसमान में बादल के ऊपर एक किला बनाना, घर बनाना, सुंदर सा घर बनाना। तो इस तरीके के हवाई किले को कहते हैं फॉल्स होप, मतलब live in a fool's paradise, मतलब मूर्खों के स्वर्ग में रहना, हवाई किले बनाना, इसका मीनिंग होता है हिंदी में। अब फिर बोल सकते हो झूठे ख्वाब देखना, live in a fool's paradise का मतलब झूठे ख्वाब देखना। अब ख्वाब ही तो है, झूठा ही तो है। आप कभी हवाई किले बना सकते हो, हवा में महल बना सकते हो? बिल्कुल नहीं बना सकते। अब इसके बारे में समझेंगे कि आया कहाँ से, तो अब जरा समझना ध्यान से, ये आया कहाँ से है। तो एक स्टोरी आप लोग सुनो, सुने होंगे कि एक व्यक्ति रहता है, वो क्या करता है, कुछ अंडे को खरीदता है, कुछ अंडे को खरीदता है, एग्स को खरीदता है और अपने सामने, अपने सामने क्या कर रहा होता है, उसको लटका करके रखता है। मतलब जहाँ सोता है ना, अपने नज़र के सामने रखता है और एकदम लटका करके किसी, अ, यहाँ पर हैंग करके रखा होता है। मान लिया जाए यहाँ पर एक कोई, अ, रस्सी से लटका दिया है, इसमें गोल गोल अंडे रखे हुए हैं और वो व्यक्ति का बेड यहाँ होता है, ये इधर से सो रहे होते हैं, अ, इधर देख रहे होते हैं अंडे की तरफ कि कहीं मिस ना कर जाऊँ, कहीं पर ये खो ना जाए, इस तरीके से कुछ मतलब वो सो रहे होते हैं, बिल्कुल ध्यान होता है उस बेचारे का एग्स के ऊपर। अब वो क्या सोच रहा होता है, वो सोच रहा होता है कि ये अंडे को मैं बेचूंगा, उसके बाद कुछ मुर्गियां खरीदूंगा, मुर्गियां खरीदने के बाद बहुत सारे अंडे लूँगा, अ, बहुत सारे अंडे होंगे मेरे पास, फिर उन अ-, अंडे को बेचूंगा और इस तरीके से मैं अमीर बन जाऊंगा और एक दिन क्या करूंगा, बहुत ही बड़ा बिल्डिंग बनाऊंगा, बहुत ही अच्छा सा एक घर बनाऊंगा। तो ऐसा वो सपना देखते हैं। तो अ, इस तरीके से वो सपना देख रहे होते हैं। अचानक क्या होता है कि सपने में वो अपने आ, मतलब इस तरीके से ख्वाब देखते हैं कि मेरी बीवी मुझे मना करेगी और मैं फिर उसे मैं लात से मारूंगा। जैसे उसका लात चल पड़ता है सपने में, अचानक उसके सारे अंडे नीचे गिर जाते हैं, अंडे पे चोट लगता है और सारे अंडे फूट जाते हैं, उसके ख्वाब क्या होते हैं, अधूरे रह जाते हैं। तो इस तरीके के जो मूर्ख होते हैं, जो झूठे ख्वाब देखते हैं, बिल्कुल हवाई किले बनाते हैं। आपने भी कभी किया होगा, मैंने भी किया है, सारे लोग करते हैं, कुछ ना कुछ ख्वाब देखते ही रहते हैं। बिल्कुल देखना चाहिए, इसमें फोकट का क्या होता है, पैसा थोड़ी ना लगता है, तो ख्वाब देखना चाहिए, लेकिन ख्वाब में डूबे नहीं रहना चाहिए बिल्कुल। मतलब बोलते हैं ना अंधभक्ति, तो वैसे नहीं करना चाहिए, ख्वाब में भक्ति में डूब नहीं जाना चाहिए, थोड़ा बहुत रियलिटी में भी जीना चाहिए, अपने ज़मीन पे भी रहना चाहिए, बिल्कुल आसमान में नहीं जाना चाहिए हमेशा। अब जरा बातें करते हैं, live in a fool's paradise कैसे आया समझ गए, इसका मतलब फॉल्स होप होता है, मतलब हवाई किले बनाना, झूठे ख्वाब देखना। अब इसके बारे में बात कर लेते हैं, इसका एग्जाम्पल दिया क्या है, यहाँ पर दिया है my brother is living in a fool's paradise, मतलब मेरा भाई जो है वो मूर्खों के स्वर्ग में रह रहा है, मतलब क्या झूठे ख्वाब बुन रहा है, हवाई किले बना रहा है। क्या, if he thinks that he can be a rich man without working hard, कि अगर मैं बिना वर्क हार्ड किए क्या कर सकता हूँ, बिना हार्ड वर्क किए मैं रिच व्यक्ति बन सकता हूँ। तो इस तरीके के उसके भाई क्या करते हैं, झूठे ख्वाब देखते हैं, हवाई किले बना रहे होते हैं। अब मैंने सारे चीज़ों को बता दिया है। अब क्या करता हूँ, आप इस वीडियो को लाइक करना और मैं रिकैप करवा देता हूँ हमेशा की तरह, ताकि आप लास्ट के दो मिनट में क्या कर सको, आप इस वीडियो को, इस पूरे जितने भी सारी चीज़ों को मैं बताया हूँ उसको, उसका रिकैप कर पाओ, उसका रिवीजन कर पाओ। और इसके बारे में जिनको नहीं पता है कि Trigitam 4am Club क्या है, तो ये telegram पर ग्रुप है, वहाँ पर ज्वाइन हो सकते हैं। और पर्सनली मैं गाइड कर रहा हूँ लोगों को, TASK देते हुए टेस्ट लेता हूँ प्रत्येक संडे को। अगर ज्वाइन करना है, पहली बार देख रहे हैं वीडियो को, तो इस नंबर पर मुझे व्हाट्सअप करेंगे, मैं सारा कुछ बता दिया करूँगा। अब रिकैप कर लेते हैं कि क्या किसका मीनिंग होता है। यहाँ पर फर्स्ट नंबर क्या है? फर्स्ट नंबर है kick one's heels. Kick one's heels का मतलब होता है to waste time in waiting, मतलब इंतजार में समय गंवाना। सेकंड नंबर है कीप अब्रेस्ट ऑफ, इसका मतलब होता है नॉट टू फॉल बिहाइंड, मतलब किसी से पीछे नहीं रहना, जमाने के साथ साथ चलना। थर्ड नंबर है लॉस्ट इन द क्लाउड्स, इसका मतलब होता है कंफ्यूज्ड होना। अब जरा बात करते हैं नेक्स्ट। फोर्थ नंबर है लूज ग्राउंड। लूज ग्राउंड के साथ मैं आपका गेन ग्राउंड को पूछा था, तो ये भी बता देना। लूज ग्राउंड का मतलब होता है फेल टू कीप पोजीशन, मतलब प्रभावहीन होना, किसी का अस्तित्व मिटने के कगार पर होना। फोर्थ नंबर हो गया। फिफ्थ नंबर है laugh in one's sleeves. Laugh in one's sleeves का मतलब टू लाफ सीक्रेटली, मतलब चुपके से हंसना किसी के ऊपर, ये कहलाता है laugh in one's sleeves. Fifth number हो गया। सिक्स नंबर देख लो क्या है। सिक्स नंबर है लीव नो स्टोन अनटर्नड, इसका मतलब होता क्या है? इसका मतलब to make all possible efforts, मतलब कोई कसर ना छोड़ना, एडी चोटी का जोर लगाना, खून पसीने एक कर देना कहलाता है leave no stone unturned. Seven number है लीप इन द डार्क, इसका मतलब होता है to take a risk deliberately, मतलब क्या है कि जानबूझकर जोखिम उठाना, रिस्क लेना, खतरा मोल लेना। एट नंबर है लुक शार्प। लुक शार्प का मतलब होता है टू मेक हेस्ट, इसका क्या मतलब है? तो इसका मतलब होता है जल्दी करो, वक्त खराब ना करो, जल्दी जल्दी पढ़ाई करो। बिल्कुल स्लो मोशन में पढ़ाई करोगे दिमाग आपका भटकेगा, तेज वाले वीडियो देखोगे, जल्दी जल्दी देखोगे, फास्ट वाली वीडियो देखोगे, जिस तरीके से मैं पढ़ा रहा हूँ, जितना फास्ट पढ़ा रहा हूँ, तो आपका दिमाग कभी नहीं भटकेगा। इस चीज़ की आदत डाल लो, क्योंकि वोकैब पढ़ना बहुत ही मुश्किल होता है, आपको फास्ट में ही पढ़ने चाहिए। यहाँ पर let the cat out of the bag, इसका मतलब टू डिस्क्लोज होता है, मतलब क्या है, इसका जग जाहिर कर देना, उजागर कर देना, किसी सीक्रेट का पता चलते ही सबको बता देना। अब टेंथ नंबर क्या है आपका? टेंथ नंबर है live in a fool's paradise, इसका मतलब फॉल्स होप होता है, मतलब हवाई किले बनाना, झूठे ख्वाब देखना कहलाता है live in a fool's paradise. तो चलिए हम लोग आज बहुत कुछ सीखे, तो आज का क्लास यहीं रैप अप करते हैं। Thank you very much.